नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका भाई का चैनल स्टंप विद PARASAR में एक और बढ़िया वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम बढ़िया तरीके से इंडिया वर्सेस पाकिस्तान की जो 10 तारीख का मैच है उसके ऊपर बढ़िया तरीके से आज डिस्कशन करेंगे, फुल डिटेल्स आपको देंगे weather report के साथ, क्या प्लेइंग इलेवन हो सकता है, क्या चेंजेस दोनों टीम कर सकती है, इसके ऊपर बढ़िया तरीके से बात करेंगे। तो ज़रूर से आप अंत तक बने रहना, दोस्तों के साथ शेयर करना और आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही क्रिकेट रिलेटेड वीडियोस के लिए। तो देखिए, हम अगर पहले प्लेइंग इलेवन की बात करें इंडिया और पाकिस्तान की, तो देखिए इंडिया और पाकिस्तान की जो पहला मैच हुई थी वहाँ पर बहुत अच्छा तरीके से एक बैलेंस टीम ज़रूर से बनाया गया था, लेकिन इंडियन टीम में मुझे लगता है कि एक चेंज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम अगर पहले प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रोहित शर्मा और शुभमन गिल ओपनिंग करेंगे, बहुत बढ़िया तरीके से इन दोनों से हम बहुत ज़्यादा रन की एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन उसके बाद आएंगे जो बहुत बढ़िया तरीके से पिछले मैच में खेले थे। उसके साथ हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, मुझे लगता है इतना तक सेम ही रहेगी। लेकिन शार्दुल ठाकुर के जगह मुझे लगता है कि मोहम्मद शमी को रिटर्न करना चाहिए, क्योंकि आपके पास तीन मुख्य फर्स्ट बॉलर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच खेलने से पहले। देखिए शार्दुल ठाकुर बहुत अच्छा ज़रूर से एक प्लेयर है, गोल्डन आर्म है, लेकिन वो आपके मुख्य फर्स्ट बॉलर नहीं है और उसके साथ बढ़िया तरीके से बैटिंग से उतना अच्छा वाइट बॉल में वो परफॉर्मेंस नहीं दिया है। तो मुझे लगता है ज़रूर से एक अच्छा बैटिंग के विकल्प है, लेकिन आपकी जो मुख्य बॉलर है उनकी आप कह सकते हो थोड़ा सा प्रॉब्लम शार्दुल ठाकुर आने के कारण हो रही है। तो मुझे लगता है ज़रूर से शमी, बुमराह और मोहम्मद सिराज इस ट्रायो को बहुत बढ़िया तरीके से लेकर आना चाहिए। और शार्दुल ठाकुर जो बल्लेबाज की प्रदर्शन पिछले मैच में दिखाई है उससे बेहतर मुझे लगता है शमी भी खेल सकती है। तो ज़रूर से मुझे लगता है शमी को लेकर आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको बॉलिंग करना पड़े, विकेट चटकना पड़े, तो आपके पास मुख्य बॉलर और बढ़िया तरीके से पेस अटैक होना जरूरी है। और उसके साथ कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा है जो बढ़िया तरीके से जो स्पिनिंग की डील है, जो स्पिनर्स की डील है, उसको बढ़िया तरीके से संभाल सकती है। तो मुझे लगता है यही प्लेइंग इलेवन रहेगी। और इंडिया के पास एक और जो आप कह सकते हो एक चांस है और एक और जो ऑप्शन है वो है हार्दिक पांड्या, जो बहुत बढ़िया तरीके से बॉलिंग कर सकते हैं। तो जिसके कारण मुझे नहीं लगता कि शार्दुल ठाकुर के ऊपर जाना पड़ेगा, क्योंकि बढ़िया तरीके से आपको अंत तक बल्लेबाजी यहाँ पे मिल जाएगी। अब हम बढ़िया तरीके से पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन के ऊपर बात करते हैं, लेकिन मुझे जो लगता है कि पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन जो था पिछले टाइम, मुझे लगता है इस बार भी सेम ही रहेगा, क्योंकि उससे बेहतर प्लेइंग इलेवन पाकिस्तान के लिए और नहीं हो सकता, क्योंकि बहुत बढ़िया तरीके से उस टीम और वो प्लेइंग इलेवन बॉलिंग के साथ तो बहुत अच्छा किए ही थे, लेकिन बैटिंग में भी बहुत अच्छा गहराई है और उसके साथ बढ़िया तरीके से रन हो सकता है और रन बनाने की काबिलियत भी उनके पास है। लेकिन एक जो चीज़ पाकिस्तान को बहुत बढ़िया तरीके से इंप्रूव करना होगा वो है अपना फील्डिंग, क्योंकि थोड़ा सा फील्डिंग में ज़रूर से चूक हुई है और उनके फील्डिंग के कारण ही आप कह सकते हो कि इंडिया की जो रन टू तक पहुँची थी, उसके एक बड़ा आप कह सकते हो जिम्मेदार है पाकिस्तान की फील्डिंग। तो ज़रूर से पाकिस्तान की फील्डिंग को थोड़ा सा ठीक करना होगा। और मुझे जो लगता है जो प्लेइंग इलेवन होगी वह है बाबर आज़म और उसके साथ बढ़िया तरीके से रिजवान रहेंगे। अब देखना पड़ेगा ओपनिंग में फ़खर जमान या इमामुल हक खेलेंगे या बाबर आज़म वहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन मुझे जो लगता है कि बाबर आज़म बढ़िया तरीके से फर्स्ट डाउन पे ही आएंगे, उसके बाद रिजवान आएंगे। आगा सलमान है, बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने खेले हैं, इफ्तिखार अहमद है, शादाब खान है, जो बहुत अच्छा तरीके से जो टेल एंड की बैटिंग है और बैटिंग को बढ़िया तरीके से संभाल सकते हैं। नवाज है, उसके बाद हम अगर बात करें जो लास्ट की तीन पेशर्स ट्रायो हैरिस रऊफ, शाहीन आफरीदी और नसीम शाह है, जो बढ़िया तरीके से पाकिस्तान टीम को भी बहुत ज़्यादा एक पुश दे सकती है। तो बढ़िया तरीके से ये खेल मुझे लगता है जमेगी। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम और मेन बात है आज आप कह सकते हो आज की रात की और आप कह सकते हो कल, मतलब 10 तारीख की वेदर, क्योंकि weather report एम जो एस प्रेमदासा स्टेडियम है उतना अच्छा वहाँ पे है नहीं। प्रेमदासा स्टेडियम में जो वेदर की बात हो रही है उतना बढ़िया तरीके से जो वेदर की ठीक आप कह सकते हो पहलू नहीं है। इसके लिए एक रिजर्व डे भी रखा गया है और 90% बारिश होने का चांस है, जो बहुत ज़्यादा एक खतरा की घंटी आप कह सकते हो इंडिया पाकिस्तान की मैच के ऊपर आप कह सकते हो कि टहल रही है। तो ये एक बहुत बुरी न्यूज़ है जो इंडियन फैंस है, जो पाकिस्तान फैंस है, जो क्रिकेट फैंस है, उन सभी के लिए कि अगर बारिश हो जाए तो इस खेल की जो रोमांच और मज़ा है पिछले दिन की तरह बढ़िया तरीके से पिघल सकती है। तो इसके ऊपर आपका क्या राय है ज़रूर से बताना, क्या आपको लगता है बारिश होगा या नहीं। लेकिन जो रिपोर्ट कह रही है कि बारिश बहुत ज़्यादा चांस है बारिश होने की, जिसके लिए खेल में प्रॉब्लम हो सकती है। और उसके साथ जो पिच है थोड़ा सा स्पोर्टी पिच होगी, थोड़ा सा बॉलिंग फ्रेंडली पिच हो सकती है। अगर बारिश हो तो जो सेकेंड टाइम बॉलिंग अटैक होगी, उन बॉलिंग अटैक में जो स्पिनर्स होंगे उनको बहुत ज़्यादा मदद मिल सकती है, थोड़ा सा लो बाउंस रह सकती है, जिसके कारण बढ़िया तरीके से जो बॉलर्स है, जो स्पिनर्स है, उनको ग्रिप मिलेगी। और पहले की 10 ओवर आप जानते होंगे कि स्विंग तो बढ़िया तरीके से फास्ट बॉलर को मिलेगी ही मिलेगी, क्योंकि जो पिच है थोड़ा सा स्लो और बॉलिंग फ्रेंडली है। तो इतना ही आज के लिए। बढ़िया तरीके से मैं आपको हर जो न्यूज़ था, हर जो रिपोर्ट्स था और जो प्रोबेबल xi था बढ़िया तरीके से बताया गया। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे जरूर से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और ज़रूर से आप एक लाइक करके जाना, क्योंकि आपकी एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है ऐसे ही वीडियोज़ बनाने के लिए। Thank you.